Hey friends, I am Kirti Sharma and welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ एक पारंपरिक रेसिपी बड़ी की आपके साथ शेयर कर रही हूँ और ये बड़ी हम थोड़े नायाब तरीके से बनाएंगे तो ये बहुत ही जल्दी से बन जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपने यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। और ये वीडियो यदि आपको पसंद आती है तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। ये मूंग की दाल की बड़ी मैंने बनाई है जो प्रोटीन का बहुत अच्छा स्रोत है और जब हमें कोई सब्जी नहीं समझ में आ रही है तो इसे हम बना के खा सकते हैं और इसे आसानी से स्टोर कर सकते हैं। तो एक बड़े बाउल में हमने ली है 400 ग्राम मूंग की पीली दाल। ये बिना छिलके वाली दाल यहाँ ली है, डेढ़ कप के लगभग ये दाल है। छिलके वाली दाल से भी आप इसे बना सकते हैं क्योंकि जब आप भिगो के रखेंगे तो छिलका आसानी से उतर जाता है। तो पहले हम दाल को अच्छे से धो लेंगे दो तीन बार। तो यहाँ पर मैंने एक जग पानी डाला है और दाल को हाथों से मसल कर धो लेते हैं और उसके बाद हमें इसे भिगो कर रखना है। तो ये मूंग की जो दाल है ये प्रोटीन का बहुत अच्छा स्रोत है और इजीली डाइजेस्टेबल है। तो मैंने मूंग के दाल के नॉन फ्राइड जो बड़े हैं, zero oil recipe भी एक आपके साथ शेयर की है, उसे भी आप चेक कर सकते हैं। तो इस दाल को हमने अच्छे से धोने के बाद और दो तीन घंटे के लिए पानी में भिगो कर रख दिया है। अब जब ये चार घंटे हो गए हैं और देखिए ये दाल फूल कर दुगनी हो गई है। अच्छे से ये जब फूल जाती है तो हम क्या करेंगे, इसका ये जो एक्स्ट्रा पानी है उसे निकाल देंगे। ये चलनी मैंने ली है, इस चलनी पे डालकर इसका एक्स्ट्रा पानी निकाल दिया है। और अब उसके बाद इसे हम पीसेंगे, लेकिन उसके पहले ये मैंने एक परात को थोड़े तेल से ग्रीस कर लिया है, साथ ही एक ट्रे को भी तेल से ग्रीस कर लिया जिसके ऊपर हम बड़ी बनाएंगे। तो इसकी जगह आप कोई प्लास्टिक की शीट भी ले सकते हैं। तो यहाँ मैंने ये दो चीज़ों को ग्रीस किया है, ब्रश से तेल लगा लिया है ताकि बड़ी इस पर चिपके नहीं। और अब मिक्सर जार में हम जो दाल हमने चलनी पे निकाल के रखी थी, यानी दाल में बिल्कुल भी पानी नहीं है, उसे हमने मिक्सी में ट्रांसफ़र कर दिया है। और थोड़े से हमने ये पाँच छः लिए हैं साबुत लाल मिर्चें और अदरक लिया है थोड़ा सा और आधी टीस्पून लिए हींग का पाउडर। तो ये केवल तीन मसाले इसमें मैंने डाले हैं और इसे पल्स मोड पर हम इस तरह से थोड़ा दरदरा सा पीस लेते हैं। तो इसे हम पल्स मोड पे बिना पानी डाले दाल को पीसेंगे। तो पूरी दाल ये अच्छे से पिस गई है और उसके बाद इस बाउल में लेकर हम दाल को तीन चार मिनट के लिए चम्मच से इस तरह से फेंटते हैं। फेंटने से ये दाल थोड़ी फूल जाती है और जो हमारी बड़ी बनती है वो बहुत ही सॉफ्ट बनती हैं। तो ये प्रोसेस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो दाल को आप ज़रूर इस तरह से फेंटें। और उसके बाद इसे बनाने के लिए एक मेरे पास प्लास्टिक की बॉटल थी, ये मैंने ली है और इस बॉटल में हमने ये जो दाल का जो पीस के रखा था वो स्टफ़ हम इसमें भर देते हैं। तो बड़ी बनाने में बहुत आसानी होती है। तो इसकी जगह आप इसे हाथ से भी बना सकते हैं या प्लास्टिक का कोन लेके मेहंदी का जैसे हम कोन बनाते हैं उसमें भर के भी आप इसे बना सकते हैं। लेकिन इस तरह की बॉटल में भर के हम जब बनाते हैं तो ये बहुत ही जल्दी से ये बड़ी बन जाती है और इक्वल शेप की बड़ी बहुत अच्छी बड़ी बनती है। तो केवल पाँच मिनट में इस तरह से हम कोई स्क्वीज ऐसी बॉटल हो आपके पास तो आप भी उससे इस तरह से ये बड़ी बना सकते हैं। तो हम छोटी छोटी ये बड़ियाँ बना लेते हैं और इसके बाद इसे हम धूप में अच्छी तरह सुखाएंगे। और ये जो मूंग की दाल की बड़ी है, इसे जब आपके पास कोई सब्ज़ी नहीं है तो आप इसे आलू के साथ बना सकते हैं या इसकी अकेली भी सब्ज़ी बना सकते हैं। बनाने के पहले इसे थोड़े घी या तेल में रोस्ट ज़रूर करें। आने वाले समय में मैं इसकी सब्ज़ी की रेसिपी भी आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये ट्रे मेरी भर गई है, तो दूसरी परात में हम ये बढ़िया बनाएंगे। तो देखिए जो हमारी 400 ग्राम डेढ़ कप दाल थी उससे काफ़ी बढ़िया हमारी बन जाती हैं। और ये बॉटल में भर के बनाने का यही फ़ायदा है कि हमारा समय काफ़ी बचता है और इक्वल साइज़ की बहुत अच्छी बड़ी बन जाती हैं। अब हम इसे दोनों जो ट्रे और परात है इन्हें धूप में रख देंगे। अगर धूप तेज़ होती है तो एक से दो दिन में ही बढ़िया सूख जाती हैं। एक साइड से सूखने के बाद आप इसे टर्न कर दें, दोनों साइड अच्छी तरह से सुखा कर रख लें। और जब ये अच्छे से सूख जाती हैं, हाथ से दबा कर आप इस तरह से चेक कर सकते हैं कि ये प्रॉपरली देखिए सूख कर अच्छे से सूख गई हैं, हाथ से दब रही है, बहुत ही सॉफ्ट बड़ी बनी है। आप इसे किसी भी बॉटल में भर के रखें और जब आपका मन करे इसकी सब्ज़ी बनाएं। तो फ्रेंड्स, ये मूंग दाल की बड़ी की रेसिपी आपको पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। चैनल को यदि नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। Eat healthy, stay safe, bye bye. Thanks for watching, bye bye.